श्री गनेशाय नमाहा नमशकार दोस्तों ये राशी फल चंद्र राशी पर आधरित है चंद्रमा मन का कारक है हमारे मन पर जो भी उतार चड़ाव आते है वो चंद्रमा की स्थिती लेकर आती है इस वज़े से चंद्रमा की पोजिशन हमारे रोज के जीवन को बहुत बुरा जाता है तो आईए जानते है इस दिन चंद्रमा आपके लिए किस तरह के परिणाम ला रहे है दोस्तो इस दिन चंद्रमा आपकी कुंडली में छटे भाव में रहेंगे इस दिन आपका व्यापार जॉब जैसे है वैसे चलते रहेंगे किसी तरह का नुकसान तो नहीं होगा लेकिन फायदा भी होने की संभावना कम है निवेश करने के लिए समय जोखिमबरा रहेगा सामान गुम हो जाना या चोरी होने की संभावना ज्यादा है विशेश कर यात्रा के दोरान तो यात्रा के दवरान अपने सामान का विशेश ख्याल रखना पड़ेगा यात्राई इस समय में करना ठीक नहीं रहेगा अगर ज्यादा जरूरत नहीं है तो यात्राई ना करे मैरिड लाइफ में इस दिन तनाव भरी स्थितिया उत्पन हो सकती है शांती बनाए रखे घर परिवार में किसी बात पर मतभेद होने की संभावना रहेगी ग्रहमान खराब तो नहीं है लेकिन अच्छा भी नहीं कहा जा सकता स्थितिया सामान बनी रह सकती है अगर आप विदेश में व्यापार या जॉब करते हैं तो आप के लिए समय काफी अच्छा रहेगा विदेश से धन कमाने के लिए भी समय अच्छा रहेगा अगर लवलाइप की बात करें तो लवलाइप के लिए समय सामाने रहेगा किसी को प्रपोस करने के लिए प्यार जताने के लिए समय अनुकुल नहीं है अपने परिवार से शादी के लिए अनुमती लेनी है तो ये दिन ठीक नहीं रहेगा थोड़ा सचेत रहे शांत रहे जीवन को एंजॉय करने की कोशिश करते रहे अगर स्वास्ति की बात करें तो स्वास्ति के लिए समय अनुकूल नहीं है, कोई बड़ी परिशानी तो नहीं होगी, जो लोग पहले से बीमार हैं उन्हें सेहत का ख्याल रखना होगा, सेहत से संबंदी चोटी मोटी परिशानिया इस समय में सता सकती है, दोस्तो इस दिन प सरकाति लग अपने माथे पर जरूर लगाए, हमारा स्वास्ति कापी हद तक हमारी आदतों पर निर्बर होता है, अगर आप एक्जरसाइज योका करते हैं, सुबह टहलने जाते हैं, अपने स्वास्ति के अंदरूर डायेट प्लान बना कर उसे अच्छे से निभाते हैं, तो सेहत से जुड़ी परिशानिया आने की संभावनाय काफी कम हो जाती हैं, और इम्मिनिटी बढ़ने से मोसमे बिमारियों का खत्रा भी नहीं सताता, तो दोस्तों खुद को स्वस्त रखनी की कोशिश जरूर करें, इस दिन हरे रंका इस्तिमाल करना आपके लिए पांच अंक इस दिन आप के लिए लखी साबित हो सकता है, दोस्तों ये राशी फल चंद्र राशी पर आधारित है, कभी कभी हमारी परसनल कुंडली में बाकी ग्रहों की पोजीशन कुछ इस तरह की होती है कि आपके राशी फल परिणाम में बदलाव दिख सकता है, इसलि व्यक्ति को अपने जीवन में सफल होने के लिए मेहनत के साथ साथ भाग्य का साथ होना भी बहुत ही आवश्यक होता है अगर व्यक्ति का भाग्य उसका साथ देता है तो कम मेहनत में ही अधिक सफलता प्राप्त होती है परन्तु कई बार ऐसा देखा गया है कि व्यक्ति के ज अग्षा कियो हो रहा है दरसल आपके घर में ही कुछ ऐसी चीजह होती है जो हमारे भाग्य को प्रभावित करती है हमारे जीवन को प्रभावित करती है और उन चीजों के आसपास होते हुए भी हमें वो चीजे नजर नहीं आती वह चीजे हमारे चारो तरफ एक अजीव सा घेरा बना कर रखती है परन्तु हम उसको नहीं देख पाते इन चीजों से हमारे घर में और हमारे जीवन में नकारत्मक्ता फैलती है जिसकी वज़े से हमें भारे नुकसान उठाना पड़ता है हम पूरी तरे से कंगाल हो सकते है दोस्तो काफी लोगों को इस तरह की आदत होती है कही से भी बाहर से आती है कही भी जूते चपल फेक देते है कही पर भी उतार देते है कुछ-कुछ लोग तो घर के एंट्री के में डोर के सामने ही जूते चपल डारेक्ली उतार देते है दोस्तो ध्यान रखे जूते चपल हमेशा साप सूत्रे रखे और उनको उनकी जगे पर रखे उनके लिए एक स्थान बनाए उस्थान पर रखे अगर कोई व्यवस्था उनके लिए की है तो बहुत ही अच्छी बात है वहाँ पर उने रखे साप सूत्रा रखे जूते चपलों को उनकी जगे पर कुछ इस तरह से रखे को वो देखने में भी अच्छी लगे अगर वो चीज़े देखने में अच्छी लग रही है तो फिर उनसे निगेटिव एनरजी उत्पन होने की संभावना बिल्कुल भी नहीं रहेगी तो दोस्तो इस बात का ध्यान जरूर रखे साथ ही दोस्तो एक और बात है जिस पर आपको ध्यान देना बहुत जरूरी होता है हमारे घर के च्छत के उपर जिन चीजों का हमें काम नहीं होता है उन्हें हम घर के च्छत के उपर रख देते हैं ऐसा करते करते देखेंगे तो घर के च्छत के उपर कबार जमा दिखता है जी हाँ जो चीजे हमें लगता है आगे जाके हमारे काम में आ सकती है वो हम घर के उपर रख देते हैं. लेकिन वो चीजे तो काम में नहीं आती हमारे जीवन पर वो चीजे बहुती गहरा निगेटिव एफेक्ट डालती है क्योंकि ये चीजे हमें कही ना कही हमारे जीवन में पीछे रखेगी इस वज़े से घर के चछत को पूरी तरे से साप रखें पूरी तरे से साप सुत्रा रखें, क्लीन रखें साथी दोस्तों हम हमेशा देखते हैं घर के उपर जाने के लिए जो सीडिया है उन सीडियों के नीचे जो जगा होती है वहाँ पर सामान हमेशा रख दिया जाता है वो जगाई ऐसी है कि सामान को खीची लेती है वहाँ पर आपको कुछ ना कुछ सामान मिलेगा ही अगर हम सीडियों के नीचे सामान रखते हैं तो हमारी उन्नती होना बहुत ही मुश्किल है जी हाँ सीडियों के नीचे कूडा कच्रा कबार अगर हम जमा करके रखते हैं कोई भी सामान रख देते हैं तो उस वेज़े से मालक्ष्मी हम पर प्रसंद नहीं होती, मालक्ष्मी हमारे घर में आने की संभावना बहुत ज्यादा कम हो जाती है, तो दोस्तों इन चीजों पर ध्यान रखे, हमारे घर की सीडिया होती है, उनकी नीचे की जगा, हमेशा साप सुत्री रखे, क्लीन रखे साथी दोस्तों अगर आपके घर में ऐसी कोई चीज मोजूद है, जिसका आपको काम नहीं है, जैसे टूटे-फूटे बरतन, आईना, तस्वीरे, इलेक्ट्रोनिक सामान, सोफा, कुरसी, टेबल, पलंग, घड़ी, जाडू, गमला, इत्यादी, तो आप इन सामानों को बहुत बड़ी परिशानी हो सकती है, आपको ये चीजे कंगाल बना सकती है, तो घर में ऐसी चीजों का मोजूद होना शुब नहीं माना गया है, इससे धनकी देवी माता लक्ष्मी जी का प्रवेश घर में नहीं होता है, इन चीजों से आपके घर में नकारात्मक उर्जा का संचार होता है और जिस वजे से व्यक्ति को मानसिक समस्याओं का सामना भी करना पड़ता है व्यक्ति के मन में च्रिड़ेडा हट होती है और छोटी-छोटी बातों पर गुशा आने लगता है आप जो भी कार्य करते हैं उसमें आपका मन नहीं लग पाता है इस व्यक्ति का जीवन घर में मोजूद इन चीजों की वज़े से अंदकार में डूबने लगता है इसलिए आपको घर में बिना काम की चीजे कूडा कचिरा नहीं रखना है दोस्तों एक और खास बात है हमारे घर में मकडी का अगर ज जल सकते हैं क्योंकि मकडी अपना जाल शिकार को फसाने के लिए बनाती है और अगर आपके घर में मकडी का जाला है तो इससे घर में नकारत्मक उर्जा का प्रभाव अधिक बनता है और वास्तु शास्त्र के अनुसार इससे सकारत्मक उर्जा का नाश होना शुरू हो जा दोस्तो मुख्य द्वार भी हमेशा साप सुत्रा रखे मुख्य द्वार को हमेशा सजाया जाता है क्योंकि मुख्य द्वार से ही हमारे घर में लक्षमी का प्रवेश होता है तो मुख्य द्वार को साप सुत्रा रखे और सजा कर रखे तो बहुत अच्छा रहेगा इसी के साथ और कुछ चीजे है जैसे टूटी फूटी जो भगवान की मुर्तिया होती है वो हमारे घर में नहीं रखनी चाहिए साथ ही जो भगवान के पुराने फोटो है जो जमा करके रखे हुए होते है तो दोस्तों वो चीजे नहीं रखनी चाहिए जो भगवान के फोटो या भगवान की मुर्तिया जो घर के मंदिर में हैं बस वहां तक सीमित है अगर आपके घर के शोकेस में भी वो मुर्तिया रखी है कुछ फोटो रखे थे उने भी साफ करते रहना चाहिए जिन चीजों को हम maintain नहीं कर पाते, साफ नहीं रख पाते, उन चीजों को घर से हटा देना ही आपके लिए अच्छा रहेगा साथी दोस्तों कुछ तस्वीरे हैं जैसे डूँपते नाव की तस्वीर, या फिर जगडे की तस्वीर या फिर कुछ ऐसी तस्वीरे होती है जो देखते ही हमें समझ में आ जाता है कि ये तस्वीर negativity दर्शा रही है इस तरह की तस्वीर भी आपको आपके घर में नहीं रखनी है जी हाँ इस तरह की तस्वीर लगाने से भी हमारे जीवन में उसी तरह के घटना ये घटित होना सकते हैं धन ला सकते हैं मा लक्षमी जी का प्रवेश हमारे घर में हो सकता है तो इन चीजों को जरूर आजमाएं इस तरह के बदलाव आप आपके घर में जरूर करें धन्यवाद